शूटिंग के दौरा उनका देहान थो गया और उनका हमेशा से बस यही था कि मुझे एक बार ना तू अमिता बच्चन से मिलाना सर जब यह हुआ तो मुझे इस बात का बहुत गिल्ट हुआ कि मैं कभी उनको आपसे मिला नहीं पाया सर मैंने किसी तरह मुझे उनके लिए कुछ करना था स्पेशल सी दिन रात को मैं आपके संपर्क में आया और मैंने आपको बताया ऐसा और मैंने कहा कि अगर अमित जी अगर आप कुछ एक छोटा सा वीडियो अगर उनके लिए बना के भेज दें और मैं वो वीडियो सिर्फ आपके और उनके बीच में रहेगा, कोई नहीं देखेगा उसको और मैं उनकी तस्वीर के सामने वसी वीडियो चला दूँ आप जो भी बोलना चाहें सर आपने तुरंथ वो वीडियो बना के भेजा ता वहाँ पर सर कमाल की बात ये है कि वो वीडियो में चलाया उनके सामने सर और सम रीजन उसके बाद वो पेंड्राइब से वीडियो खुद बखुद गायब हो गया सर I think it was meant to be between you and her but sir thank you so much आपने जो किया मतलब इसके लिए